प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए moil placement service चैनल को Free jobs अपडेट पाने के लिए।
तो लॉकडाउन में इतनी जॉब्स गई हैं, अगर हम मेनली बात करें होटल इंडस्ट्री की तो वहाँ पे कुक, शेफ जो ये वर्कर्स थे इनकी जॉब पे बहुत ज़्यादा असर पड़ा है, क्योंकि बहुत सारे बिजनेसेस बंद हो गए हैं। अभी भी ये अपनी जॉब के लिए स्ट्रगल कर रहे हैं क्योंकि उनको वापस वो वैल्यू नहीं मिल पा रही है जो उनकी पहले थी, जो उनको सैलरी वहाँ पे मिल रही थी। आज की डेट में भी वो लोग स्ट्रगल कर रहे हैं। तो आज मैं इसी से रिलेटेड आपके लिए जॉब लेके आया हूँ। प्लीज़ लास्ट तक वीडियो में बने रहिएगा और जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें, अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा कैंडिडेट वीडियो पे अप्लाई करें या इस जॉब पे अप्लाई करें। Welcome back to our channel Moil Placement Service and we are a free jobs provider. हमेशा की तरह लेके आते हैं आपके लिए new update, new job, new vacancies. तो प्लीज इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। आज की जो हमारे पास वैकेंसी रहने वाली है ये है शेफ और कुक की। ये mainly it's a cook profile जो हमें एक घर के लिए आवश्यकता है, मतलब घर पे कुक की नीड है। उनको वर्क क्या करना होगा, कैसे उनकी सैलरी रहेगी, मैं पूरी डिटेल में वीडियो बना रहा हूं, इसको प्लीज़ लास्ट तक देखिएगा। आपके सारे डाउट्स, जो भी आपके डाउट्स हैं, अगर आप वीडियो को लास्ट तक देखते हैं सारे क्लियर हो जाएंगे। उसके बाद ही आप इस वीडियो पे अप्लाई करें, इस वैकेंसी पे अप्लाई करें और हमारे जो रिक्रूटर्स हैं जब पूरी वीडियो आप देख लोगे उसके बाद ही उन्हें कॉल करें। तो आइए शुरू करता हूं। ये जो वैकेंसी है ये है कुक। कुक मतलब जो हमारे घरों में खाना वगैरह बनाते हैं और उसको सर्व करते हैं, उनकी हमें नीड है। मिनिमम मुझे तीन कुक रिक्वायर्ड हैं गुड़गांव लोकेशन के लिए। अब देखो उनको खाना क्या क्या आना चाहिए। मेनली जो घर का फूड होता है जैसे दाल चावल रोटी पनीर चिकन वगैरह, ये सब जो बेसिक जो हमारी नीड होती है घर की वो तो उनको आना ही चाहिए। इसके अलावा थोड़ा बहुत चाइनीज़ में और थोड़ा बहुत साउथ इंडियन में, लाइक उन्हें जो चाइनीज़ फूड वगैरह होते हैं बेसिकली हर किसी कुक को आते ही हैं। तो बेसिकली थोड़ा सा चाइनीज़ और थोड़ा सा साउथ इंडियन का उन्हें नॉलेज होना चाहिए। अदर कुछ होगा तो वो उनको जो फैमिली है वो उनको बता देंगी। तो बेसिकली केवल ये चीज़ें उनको आनी चाहिए, घर का नॉर्मल खाना, और मिनिमम वन और टू ईयर का उन्हें एक्सपीरियंस होना मैंडेटरी है। फ्रेशर बिल्कुल भी अप्लाई ना करें, फ्रेशर के लिए ये वैकेंसी नहीं है। अगर उन्हें वन ईयर मिनिमम एक्सपीरियंस है, वन और टू ईयर, तो ही आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आपकी जो लोकेशन रहने वाली है दोस्तों वह है सेक्टर पंद्रह गुड़गांव में, सेक्टर पंद्रह, सेक्टर 46 एंड सेक्टर 55। ये तीन लोकेशन मैंने आपको बताई हैं। सेक्टर गुड़गांव में सेक्टर पंद्रह, सेक्टर 46 एंड सेक्टर 55, ओनली गुड़गांव। तो ये गुड़गांव की लोकेशन है। ये तीन लोकेशन में हमें तीन शेफ रिक्वायर्ड हैं, तीन कुक रिक्वायर्ड हैं। अब आता है दोस्तों कि बेनिफिट्स क्या रहने वाले हैं। इसमें आपको रहना प्लस खाना वही प्रोवाइड करेंगे, मतलब आपका कोई भी खर्चा नहीं होने वाला। और आपकी जो सैलरी रहने वाली है दोस्तों वो रहेगी फोर्टीन थाउजेंड टू सेवनटीन थाउजेंड, मतलब चौदह हज़ार से सत्रह हज़ार के बीच में, depend on your last salary, depend on your work, depend on your skills, और आपको क्या-क्या बनाना आता है, आप कैसे घर में सर्व करते हो, किस तरीके से आप घर में रहते हो। सबसे पहली चीज़ अब जो आती है मेन पॉइंट, जो फैमिली है जिन्होंने हायर करना है उन्होंने कुछ पॉइंट्स हमारे साथ शेयर किए हैं कि जो भी कुक वगैरह होता है वो फैमिलियर हो, मतलब ऐसा नहीं कि वो बिल्कुल घर में एज ए फैमिली की तरह रहना चाहिए, है ना। जो वो खाएंगे वही, जो बनाएगा वही सभी ने खाना है, या घर में जैसे थोड़ा बहुत हेल्प होती है, अब सपोज़ इस टाइम पे वो खाना नहीं बना रहे, अगर थोड़ा बहुत काम है जैसे सामान इधर से उधर करना, तो उसमें भी हेल्प करने वाला होना चाहिए। ऐसे नहीं होने चाहिए जैसे कई सारे कुक होते हैं, जैसे रेस्टोरेंट वगैरह के कुक होते हैं, कि उनको एक पर्टिकुलर काम करना होता है कि भाई उन्हें खाना बनाना है, दैट्स इट. उन्होंने जो भी सब्जी वगैरह कट कर रखी है उसको बनाया बनाया रेडी किया और सर्व करने के लिए अदर पर्सन है। नहीं, यहाँ पर घर में जो कुक होता है उनकी टोटली डिफरेंट वर्क होता है। उनको घर में खाना बनाने से लेके और सर्व करने तक की सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। अगर वो घर में रह रहे हैं, कम उनको जो घर मिल रहा है उसी में वो रह भी रहे हैं, तो उनको छोटे मोटे वर्क भी करने पड़ सकते हैं, जैसे बाहर से सब्जी लाना या घर का सामान इधर उधर करना या छोटे मोटे वर्क वो भी उनको मैनेज करने होते हैं, वो हर घर में होता ही होता है। तो ऐसा ही कैंडिडेट इस वैकेंसी पे अप्लाई करें जो थोड़ा बहुत मैनेज करना जानता हो। इसके साथ ही दोस्तों कंपनी रहन, जो फैमिली है वो रहना और खाना अपना प्रोवाइड कर रही है इसमें, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। आपको इसके लिए कोई भी अमाउंट देने की ज़रूरत नहीं है, it's a free of cost. Like आप वहाँ पे एज अ फैमिली रहोगे। इसके अलावा दोस्तों जो मेनली पार्ट आता है कि आप कैसे वहाँ पे अप्लाई करोगे या कैसे आप चेक करेंगे वो आपको कि आपको ये बनाना आता है आप, तो उसके लिए हम आपकी हेल्प करेंगे। आपने हमें अपना एक पोर्टफोलियो या ऐसा कुछ बना के देना है, मतलब कि जिस पे आपने सारी डिटेल्स वगैरह लिखी हो कि आपको नौ साउथ इंडियन में क्या-क्या आता है और चाइनीज़ में क्या-क्या आता है। नॉर्मल फूड तो ऑब्वियसली बात है कि हर किसी को आता ही होगा। तो ये जो दोस्तों आज की हमारी वीडियो थी, ये थी एज ए कुक जो हमें रिक्वायर्ड है गुड़गांव लोकेशन के लिए। तो इसमें जो भी कैंडिडेट अप्लाई कर रहे हैं प्लीज़ पहले वो वीडियो को लास्ट तक देखें, एंड तक देखें। अगर तब भी उन्हें कोई डाउट्स हैं तो वो हमारी टीम को कॉल कर सकते हैं। दोस्तों ये जो हमारी वैकेंसी है बहुत जल्दी क्लोज हो जाती हैं। कई वैकेंसीज ऐसी होती हैं जिनमें बहुत जल्दी कैंडिडेट्स अप्लाई कर देते हैं। तो अगर आपको इस वैकेंसी पे अप्लाई करना है तो इमीडिएटली इस पे अप्लाई करें, क्योंकि हो सकता है आपसे पहले कोई और इस पे अप्लाई करके अपना इंटरव्यू शेड्यूल करवा दे।
तो दोस्तों इसमें जो हमें एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है वो मिनिमम वन ईयर मैंडेटरी है, तो फ्रेशर बिल्कुल भी इस पे अप्लाई ना करें। तो दोस्तों ये वीडियो आज मैं यहीं पे क्लोज करता हूं। इसके साथ ही हमारे प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और हमारे जो Instagram और Telegram के हमने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखे हैं, प्लीज़ उन पे भी आप अपडेट रहें। वहाँ पे हम अपनी न्यू न्यू वैकेंसीज भी शेयर करते रहते हैं। तो दोस्तों मिलता हूँ फिर से न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।